नमस्कार साथियों, Bundeli Halchal में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम फिर यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं और आज हम बात करने जा रहे हैं जो हमारा खास एपिसोड है जिसका नाम है इतिहास के पन्नों से। और इसमें हमारे जो खास मेहमान हैं वो हैं वी के श्रीवास्तव जी, जो सर हरीश सिंह गौर विश्वविद्यालय में इतिहास विभाग के एचओडी हैं। तो सबसे पहले सर आपका बहुत बहुत स्वागत है Bundeli Halchal में। और आज हम बेहद ही खास एपिसोड शूट करने जा रहे हैं और इस एपिसोड खास इसलिए है क्योंकि हम सागर की स्थापना के बारे में बात करने जा रहे हैं कि सागर कैसे बना और ख़ासकर जो हमारी लाखा बंजारा झील है, हम सबका एक बहुत ही ज़्यादा लगाव है इस झील से, तो इस झील के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो कुछ सवालों के ज़रिए हम इस यात्रा को आगे बढ़ाते हैं। और सर सबसे पहला एक सवाल आता है कि सबसे पहले सागर शहर बना कि सागर की झील बनी?
सोम जी, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया।
जी।
मैं आपको बताना चाहूँगा दर्शकों को भी आपके माध्यम से कि विश्व की चार प्रमुख सभ्यताएँ नदियों के किनारे विकसित हुई हैं।
ठीक है।
पहले नदियाँ थीं पूर्व से ही और उन्हीं के किनारे पर सभ्यताएँ विकसित हुई।
हम्म हम्म। ठीक।
तो हम इस मायने में बड़े भाग्यशाली हैं कि जिस सागर में रह रहे हैं उस सागर का विकास भी कुछ इसी तरह से हुआ। यहाँ पर पहले तालाब बना और तालाब के बाद यहाँ पर सागर नगर बसा, तो ये एक विशेष बात है।
हम्म हम्म।
और उसके बाद यहाँ पर किला बना। तो ये इस तरह का इतिहास आप विश्व इतिहास में इस तरह का दूसरा उदाहरण आपको देखने को नहीं मिलेगा कि पहले तालाब बनता है, तालाब के किनारे किला बनता है और किला के किनारे बस्ती आबाद होती है।
हम्म हम्म। हाँ, जबकि ये अब इसके अपोजिट क्रम होता है कि पहले बस्ती फिर ज़रूरत पड़ती है फिर तालाब बनता है। जी जी जी। चलिए सर, तो ये अच्छा रहा। और सर जो तालाब है तो वो बनवाया किसने था? या लाखा बंजारा जो हम जिक्र करते हैं तो वो तो सही नाम सही है, लाखा बंजारा का तालाब, तो इसके पीछे क्या इतिहास रहा?
देखिए, इतिहास तो नहीं, इसके पीछे एक किंवदंती है।
हम्म हम्म हम्म।
आ, तो एक किंवदंती है कि ए, आपको बता दें कि लाखा बंजारा असल में लाखा बंजारा का नाम लाखा बंजारा नहीं था, इसकी उपाधि लाखा बंजारा थी।
अच्छा।
मतलब जो बंजारे थे उनके पास गाय बैल रहते थे और जिस बंजारे के पास लाखों की संख्या में गाय बैल होते थे उनको लाखा बंजारा कह दिया जाता था।
हम्म
तो इस प्रकार लाखा बंजारा को ये जो क्षेत्र है जहाँ पर आज तालाब बना है, तो ये क्षेत्र बड़ा अच्छा लगता था क्योंकि चारों ओर घाटियाँ थीं और बीच में ये था और यहाँ पर चारों ओर जाने के लिए मार्ग थे।
हम्म। हम्म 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 हम्म
यहाँ से भारत के आप देखेंगे सागर की स्थिति ऐसी है, यहाँ से आपको चारों ओर जाने के लिए मार्ग दिखते हैं।
हम्म
तो इसलिए लाखा बंजारा ने इस क्षेत्र को चुना था, वो यहीं पर अपना पड़ाव डालता था और वो नमक गुड़ का व्यापार करता था।
हम्म, ठीक। हम्म
जो यहाँ से सांभर झील से और जहाँ भी समुद्र है वहाँ से नमक यहाँ लाता था, यहाँ से गुड़ वहाँ पर ले जाता था। और जब यहाँ पड़ाव डालता तो ये क्षेत्र था, सागर क्षेत्र था, ये पानी की कमी से जूझ रहा था। मतलब बुंदेलखंड में पानी की कमी आप देखेंगे शुरू से ही रही है।
हम्म हम्म
आपको बता दें, दर्शकों को हम बताना चाहेंगे कि जो बांदा क्षेत्र है, बांदा क्षेत्र में कोल मड़ैया आदिवासी रहते हैं और यहाँ पर पानी की बड़ी किल्लत थी। तो बताते हैं कि जो महिलाएँ हैं, आदिवासी महिलाएँ, वो लगभग तीन किलोमीटर अपने गांव से जाती हैं भौरा ताल और वहाँ से पानी भर के लाती हैं। और चूँकि मटकी मटकी है तो उनको ये डर लगता है कहीं मटकी फूट ना जाए, मिट्टी की मटकी फूट ना जाए, तो रास्ते भर वो एक टोटका है, वो गाती रहती है कि भौरा तेरा पानी गजब कर जाए, गगरी ना फूटे खसम मर जाए। मतलब आप देखिए उनके लिए पानी कितना महत्वपूर्ण है। और एक इसी चीज़ को चंद्रिका प्रसाद दीक्षित एक कवि हैं, उन्होंने बड़े बेहतर ढंग से लिखा है। वो कहते हैं कि खसम मरे गगरी ना फूटे, घटे ना भौरा ताल, तैर रही फटी आंखों में जले सदा यह सवाल, बादल बरसे नदी किनारे तरसे कोल मड़ैया, बिन पानी के सून जवानी हार दैया हा मैया। तो आप समझ सकते हैं किस प्रकार बुंदेलखंड में पानी की किल्लत थी। तो उसी पानी की कमी को दूर करने के लिए अपने गाय बैलों को पानी के कारण मौत से बचाने के लिए लाखा बंजारा ने सोचा कि करें तो करें क्या। और उसी समय आप देखिए कि उदयपुर में पिछोला झील छीतर बंजारे ने बनवाई थी। और यहाँ पर जो बुंदेलखंड में कई जो रियासतें थीं, इन रियासतों के जो राजा थे वो पानी की कमी दूर करने के लिए तालाबों का निर्माण करा रहे थे। तो इसीलिए उन सबको देखकर, उनसे प्रेरणा लेकर लाखा बंजारा ने भी यहाँ पर ये तालाब खुदवा दिया। अब जो किंवदंती है वो इस प्रकार है कि तालाब में पानी नहीं निकला तो वो बड़ा उदास था। तो उसको एक रात वरुण देवता ने स्वप्न दिया कि अगर आप अपने पुत्र और पुत्र वधू की बलि दे दोगे तो ये तालाब पानी से भर जाएगा। तो वो सुबह उसकी नींद खुली और वो बड़ा उदास था। उसकी पत्नी ने पूछी उदासी का कारण पूछा तो उसने कारण बताया, तो दोनों उदास हो गए। उसी समय उनका जो पुत्र था मिट्टू आया, उसने कहा कि क्या बात है। तो फिर उन्होंने जब बताया तो मिट्टू कहने लगा नहीं, इसमें उदास होने की बात नहीं है, हमारे गाय बैल हमारा समाज और हम लोगों को हमारे बलिदान से पानी यहाँ पर आता है तो मैं सहज तैयार हूँ। तो वो कहते हैं कि नहीं, इसमें मतलब ये कहा है कि पुत्रवधू को भी बलि देनी पड़ेगी। तो पुत्रवधू भी पर्दे की आड़ से सुन रही थी, तो वो भी एकदम सामने आ जाती है। वो कहती है हमने सीता माता की कथा सुनी है, वनवास राम को हुआ था लेकिन सीता माता भी वनवास गई थी, जब मेरा पति तैयार है तो मैं भी तैयार हूँ। तो इस प्रकार मिट्टू और सुखिया जो थे लाखा बंजारा के पुत्र और पुत्रवधू, इनकी स्वर्ण हिंडोले पर बैठाल कर बलि दी गई। और बताते हैं कि उसके बाद ये पानी से भर गया लबालब, और जब लबालब पानी से भर गया उसके बाद से आज तक ये पानी इसका सूखा नहीं है। तो इस प्रकार ये लाखा बंजारा ने इस तालाब को बनाया और इसीलिए आज इस बंजार इस तालाब को हम लाखा बंजारा तालाब के नाम से जानते हैं।
साथियों, ये निश्चित ही बहुत ही ऐसी जानकारी है कि जो हमें भावुक करती है। और आज हम अपने जो झील की हालत देखते हैं, झील के बारे में इतनी चर्चाएं करते हैं, और अगर हम उस समय की बात करें या इसके भी इतिहास पर जाएं तो आप गौर करिए कि एक इंसान जिसने अपना पुत्र और पुत्र वधू दोनों को, दोनों की हंसते हंसते बलि, और उनने भी जो उनके पुत्र और पुत्र वधू थे वो आगे आकर आ गए कि नहीं, अगर बात आ रही है शहर की, बात आ रही है लोगों की, बात हमारे जानवरों की है कि वो प्यास से ना मरे, और उन्होंने खुशी खुशी अपनी बलि दे दी। और आज हम लाखा बंजारा झील का एक अपना अभिमान है, मान है, और हम सब इतना जिक्र करते हैं।
और सर जो लाखा बंजारा झील है इसके पास एक बहुत ही सुंदर किला भी है, तो अब बात आ रही है तो इसकी बात करते हैं कि ये किला किसने बनवाया था।
देखिए, जिस प्रकार सागर में पानी की किल्लत थी, सागर तो उस समय अस्तित्व में था ही नहीं, वो तो एक स्थान था। तो उस समय गढ़ा जो गढ़पहरा है ये बसती थी, और गढ़पहरा के जो राजा थे दांगी राजपूत राजा उदन शाह, और वो भी गढ़पहरा भी पानी की कमी से जूझ रहा था। जब उदन शाह ने देखा कि यहाँ सागर में एक सुंदर तालाब बन गया तो उन्होंने उस तालाब के किनारे एक सुंदर किला बना दिया और परकोटा बस्ती आबाद की। परकोटा का अर्थ होता है शहर पनाह।
अच्छा।
तो इस प्रकार तालाब के किनारे किला बनाया और किला बनाने के बाद वहाँ परकोटा बस्ती आबाद की। और ठीक उसी समय आपके हमारे जो विश्वविद्यालय के संस्थापक डॉक्टर हरी सिंह गौर, उनके जो पितामह थे मान सिंह गौर, वो भी गढ़पहरा से आकर शनिचरी टोरी में आकर रहने लगे। तो इस प्रकार उदन सिंह ने, राजा उदन सिंह दांगी जो राजा थे, उन्होंने यहाँ पर किला का निर्माण कराया।
जी जी। तो सर ये भी मतलब अगर हम देखा जाए तो सागर में सबसे प- शहर की अगर अपन शुरुआत की बात करें, सबसे पहले तालाब बनता है, फिर किला, और किला के बाद फिर परकोटा अगर पहली कॉलोनी कही जाए तो। बेहद ही रोचक जानकारी है दोस्तों। आपने देखा कि सागर शहर की हम चर्चा करते हैं, सागर शहर में रहते भी हैं, तो सागर शहर कैसे बन रहा है वो सब हम बातें करते जा रहे हैं कि पहले तालाब बना, फिर किला बना, और उसकी पहली कॉलोनी की हमने बात करी वो परकोटा। और सर जैसे कि आपने बताया था पहले भी आपके अनुसार कि जो गोविंद बल्लाल खैर ने सागर शहर बसाया था, तो हमारे दर्शकों को उसके बारे में थोड़ा विस्तार में बताइए सर।
देखिए, पिछले एपिसोड में हमने बताया था कि जब छत्रसाल की पेशवा बाजीराव प्रथम ने मोहम्मद खां बंगश से रक्षा की तो छत्रसाल ने अपने राज्य का एक तिहाई भाग पेशवा को सौंप दिया। उसी एक तिहाई भाग में जालौन और सागर भी शामिल थे। तो इस प्रकार पेशवा के नियंत्रण में ही आ गया। और पेशवा एक बार उत्तरी अभियान पे थे, नर्मदा नदी के किनारे थे। उसी समय उनका एक रसोईया था गोविंद बल्लाल खैर। तो ये दो दिन से भूखे थे, इनको कोई व्यवस्था नहीं हो रही थी खाने पीने की। तो उसी समय नर्मदा किनारे एक जगह देखा चिता जल रही थी, तो ये गोविंद बल्लाल खैर गया और चिता पर भोजन बना के ले आया। तो ये जब जानकारी पेशवा को मिली तो उन्होंने स्पष्ट कहा कि जो व्यक्ति यह कर सकता है वो कुछ भी कर सकता है, उसके लिए कोई भी कार्य संभव नहीं है, क्योंकि एक चिता पर भोजन बनाना ये अपने आप में बहुत मतलब ये अकल्पनीय है। तो इस प्रकार उन्होंने कहा कि नहीं ये व्यक्ति बहादुर है, तो उसको बुंदेलखंड का प्रभार सौंप दिया। उन्होंने कहा नहीं अब बुंदेलखंड को आप संभालिए। तो इस प्रकार जो रानगिर है, रानगिर को उन्होंने अपना मुख्यालय बनाया। और उसी दौरान आपको बता दें कि टिकिटोरिया का मंदिर का निर्माण कराया गोविंद बल्लाल खैर ने। और गोविंद बल्लाल खैर ने देखा कि रानगिर में उसका मुख्यालय है और वहाँ टिकिटोरिया मंदिर बना दिया। और फिर वो जब उसने यहाँ आकर देखा कि सागर में यहाँ इस जगह एक तालाब बना हुआ है, परकोटा बस्ती और किला है, तो उसको यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य अत्यंत भाया और उसने रानगिर के स्थान पर सोचा कि इसको अपना मुख्यालय बनाया जाए। इस प्रकार सागर को उसने अपनी राजधानी बनाया और मराठा कला का उपयोग करते हुए इस किले को और अधिक मजबूती प्रदान की और फिर उसके बाद उसने यहाँ पर आसपास के सौ गढ़ों को जीत लिया। अब आपको बता दें कि सागर सागर के नाम के बारे में तो वो भी चीज़ है कि वो ये सौ गढ़ जो जीते उसी से सागर नाम अस्तित्व में आया।
जी।
क्योंकि आप देखिए आज भी रेलवे टाइम टेबल में आपको S A ji A R नहीं मिलता, S A U G O R मिलता है।
हम्म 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 हम्म। जी हाँ, सौगढ़।
तो ये सौगढ़, तो सौगढ़ से ही चूँकि इसने सौगढ़ जीत लिए थे आसपास के, और इसीलिए सौगढ़ से सागर नाम अस्तित्व में आया।
जी। जी जी, बहुत ही शानदार जानकारी है ये, बहुत रोचक जानकारी है कि हम बात करते हैं सागर की और आए दिन अपने हर दिन में एक बार हम जिक्र करते होंगे इस नाम का, तो ये नाम कैसे पड़ा वो सर ने बताया। सर बहुत बहुत धन्यवाद। और सर आगे जो गोविंद बल्लाल खैर हैं जिनका बहुत ही बड़ा योगदान है और जिन्होंने सागर शहर बनाया, तो इनकी मृत्यु कैसे हुई?
देखिए, मृत्यु की चर्चा करने के पहले ये दर्शकों को बताना बहुत ज़रूरी है कि गोविंद बल्लाल खैर की अहमियत क्या थी।
जी हाँ।
सबसे पहली बात तो आप ये जान लीजिए कि जब उसने सागर को अपना मुख्यालय बनाया, राजधानी बनाया, तो पहले तो उसने सागर नगर के विकास पर ध्यान दिया।
हम्म हम्म। ठीक।
तो उसने महाराष्ट्र से मराठियों को बुलाया, गुजरात से गुजरातियों को बुलाया और दक्षिण भारत से भी लोगों को बुलाया, कई विद्वानों को बुलाया, कवियों को बुलाया, वैद्यों को बुलाया।
हम्म हम्म। हम्म।
तो सागर को बहुत बेहतर ढंग से बसाने का इसने काम किया।
जी।
और पेशवा ने गंगाधर दवे थे, उनको पन्ना की खदानों से हीरा खनन की जिम्मेदारी सौंपी थी और वो इनके मित्र थे।
हम्म।
तो आपको बता दें, दर्शकों को ये बताना ज़रूरी है कि गंगाधर दुबे ने लगभग उस समय साठ लाख रुपए गोविंद बल्लाल खैर को दिए सागर बसाने के लिए, उस समय साठ लाख।
अच्छा। क्या उस समय के साठ लाख रुपए?
तो उन पैसों का उपयोग करके इस सागर को बेहतर ढंग से सांस्कृतिक रूप से बस, मतलब आप देखोगे यहाँ मंदिर भी उसने निर्माण कराए, मतलब राम मंदिर, जानकी मंदिर, रामबाग मंदिर और सभी धर्मों के मंदिर बनवाए, इवन मस्जिद भी बनवाई।
जी।
तो ये जो उसकी बड़ा कंट्रीब्यूशन था सागर को बसाने में।
जी। सही।
और आप देखिए कि पेशवा के लिए वो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी था, क्योंकि यहाँ पर गया, प्रयाग और काशी, यहाँ के जल को दक्षिण भारत तक पहुँचाने का काम ये करता था।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
और किसी को तीर्थ यात्रा पर जाना होता था तो यही पूरी तीर्थ यात्रा की व्यवस्था करता था पूरे पेशवा के परिवार के लोगों का।
हम्म हम्म हम्म।
और यहाँ तक कि पेशवा इसके साहू जी की जो पत्नी थी सगुनाबाई, जो बीमार हो गई तो तुलादान किया गया और तुला तुलादान में जो सिक्के थे उनको प्रयाग में, गया में बंटवाने का काम इसी के देख रेख पर हुआ था। और मतलब आप ये देखिए कि इसकी जो तरक्की थी, इसका जो इतना बढ़ गया था इसका प्रभाव कि पेशवा से लोगों ने कई शिकायतें की इनके विरुद्ध। तो पेशवा ने एक एरंडे और कानिटकर जी को इनकी जांच करने के लिए भेजा मजुमदार बनाकर, और वो यहाँ पर आए, उन्होंने फिर जांच की और अपनी जो नौ सूत्रीय रिपोर्ट प्रस्तुत की, उसमें तीन बिंदु प्रमुख थे। उसमें कहा गया, पहला तो उन्होंने कहा कि भाई नंबर एक तो ये यहाँ के जो जागीरदार हैं जिनसे हम चर्चा करना चाह रहे थे वो इतने भयभीत हैं गोविंद बल्लाल खैर से कि वो उसके विरुद्ध कुछ बोलने को तैयार नहीं है। और दूसरी बात जो है वो ये है कि जो यहाँ पर जो सेना पर जो खर्च किया जा रहा है अतिरिक्त, उसकी जानकारी पेशवा को नहीं है।
और तीसरा पैसा का जो लेन देन है वो भी प्रॉपर नहीं है। तो ये तीनों जो शिकायत की गई और इन शिकायतों पर पेशवा कोई कार्रवाई करता उसके पहले पानीपत का तृतीय युद्ध आरंभ हो गया। अब पानीपत के तृतीय युद्ध के लिए रसद का इंतजाम करने का काम और धन उपलब्ध कराने का काम और सैनिक उपलब्ध कराने का काम, ये गोविंद बल्लाल खैर के जिम्मे था। तो आप देखिए कि पानीपत के युद्ध में इसने बहुत इसका जो भाऊ साहब की और मराठों की बहुत सहायता की। और एक बार जो दिल्ली का नजीबुल्ला था वो भी अहमद शाह अब्दाली के साथ मिला हुआ था। तो एक बार ये जलालाबाद में रसद वगैरह की व्यवस्था कर रहा था, उसी समय अचानक इन पर करीम खां और अतीक खां ने आक्रमण किया और ये अचानक भाग भागना चाह रहे थे, लेकिन ये इनकी हेल्थ बहुत ज़्यादा थी, मोटा था ये बहुत ज़्यादा, तो घोड़ा आगे निकल गया, ये पीछे रह गए। तो उचक के जब बैठने का प्रयास किया जंप करके, तो घोड़ा आगे निकल गया और ये गिर गया। उसी समय एक गोली इन्होंने मार दी और ख़त्म हो गया। और उसके बाद इनका सिर काट कर अहमद शाह अब्दाली के पास भेजा गया, अहमद शाह अब्दाली ने उसको भाऊ साहब के पास भेज दिया। तो इस प्रकार इसकी बड़ी दुखद स्थिति में मृत्यु हुई, लेकिन इसके बावजूद भी इसका नाम बुंदेलखंड के इतिहास में पानीपत के, मतलब स्पष्ट इतिहासकारों का यह मानना है कि अगर पानीपत के तृतीय युद्ध में गोविंद बल्लाल खैर नहीं मारा जाता तो निश्चित रूप से विजयश्री मराठों का प्रण करती, लेकिन पानीपत के तृतीय युद्ध में हार का एक प्रमुख कारण ये गोविंद बल्लाल खैर था। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बहादुर व्यक्ति था और इसने सागर को किस प्रकार बसाया और इसकी मृत्यु के बाद सागर को कितना बड़ा हानि पहुंची होगी।
बिल्कुल सर, और एक हर क्षेत्र के लोगों को बुलाकर सागर शहर को बसाना, ये जो कल्पना है ये बेहद ही खास है। मैं कहता हूँ आज के लोगों को इनसे सीख लेना चाहिए कि किस तरीके से उन्होंने बाहर मराठी बुला रहे हैं, गुजराती बुला रहे हैं, सारे धर्म प्रदाय के लोग बुलाकर फिर सागर शहर का निर्माण करते हैं। और उस समय के जो लाखों की हम बात कर रहे हैं, जैसे आपने जिक्र किया शायद साठ लाख रुपए, जी हाँ, तो साठ लाख रुपए में सागर शहर बसाया।
जी जी।
तो ये जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें बताते रहिए और इस जानकारी को शेयर ज़रूर करिए। हमारे शहर की जानकारी है तो ज़्यादातर लोग जानें समझें और जो हमारे महान जो हस्तियाँ रही हैं जिन्होंने सागर शहर को बनाया बसाया उनके बारे में लोग जानें। तो जी हाँ,
जी मतलब दर्शकों से हम आपके इस चैनल के माध्यम से यह भी कहना चाहेंगे कि चूँकि अभी तक ये जानकारी नहीं थी, अगर जानकारी ये हमें लग गई है तो हमें गोविंद बल्लाल खैर के नाम पर कुछ ना कुछ सागर में करना चाहिए, हमारे प्रयास होना चाहिए।
जी हाँ,
क्योंकि आज देखिए डॉक्टर हरि सिंह गौर के नाम पर, मधुकर शाह के नाम पर, भाई अब्दुल गनी के नाम पर, तो कई चीज़ें पद्माकर के नाम पर, तो ये जो जिन्होंने सागर की स्थापना की और मतलब हमने पूरी मतलब ऐतिहासिक जानकारी है, तथ्यात्मक जानकारी है, तो आपके माध्यम से हम ये कहना चाहेंगे जो भी प्रबुद्ध जन इसको सुन रहे हैं कि गोविंद बल्लाल खैर के नाम पर भी यहाँ कुछ ना कुछ किया जाना चाहिए।
जी जी हाँ, बिल्कुल, बहुत ही ज़्यादा अच्छी जानकारी है और ये हमारी मांग है। हम इसमें प्रशासन से भी ये मांग करते हैं कि आप एक बार इस पर विचार करें, क्योंकि जिस इंसान ने इतने मैनेजमेंट तरीके से, इतने शानदार तरीके से सागर शहर का निर्माण किया है और आज सर अगर हमारी जानकारी में होगा, आपकी भी जानकारी में होगा, मेरे हिसाब से शायद कहीं एक बोर्ड भी हमने इस नाम का सागर शहर में नहीं देखा होगा। बाकी मूर्ति और अन्य चीज़ों तो बहुत दूर की बात है, लेकिन कल अब ये लोगों को नाम भी नहीं मालूम होगा कि ऐसे ही एक शख्स थे जिन्होंने इस तरीके से सागर को बसाया। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि लोग जानें। तो इसके लिए बिल्कुल हम ये एक मांग करते हैं कि बहुत जल्द इस पर विचार किया जाए और जल्द से जल्द इस पर कुछ एक्शन लिया जाए। आप सब दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद। Bundeli Halchal से जुड़े रहें और जो आप ये जानकारी आपको कैसी लगी है वो ज़रूर आप comment में बताएं और इस जानकारी को शेयर ज़रूर करें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।